ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। शर्मा जी का परिवार हर सोमवार गुरुजी के मंदिर जाता था। परिवार में चार सदस्य थे। शर्मा जी की लड़की हर बार अपने माता पिता के साथ गुरुजी के मंदिर जाती थी और गुरुजी पर पूरा विश्वास रखती थी। लेकिन उनका लड़का हर बार उनके साथ मंदिर आने को मना कर देता था। वो कहता था, आप गुरुजी के मंदिर जाते हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन मुझे साथ जाने को मत कहा करो। मुझे भगवान के अलावा किसी और व्यक्ति में कोई विश्वास या श्रद्धा नहीं है। शर्मा जी और उनकी पत्नी बेटे को समझाते थे कि बेटे, गुरुजी भी भगवान के ही अवतार हैं। उनके साथ जुड़ने वाले हर व्यक्ति का कल्याण हुआ है। यहाँ तक कि हमारे घर में चल रही परेशानियाँ भी गुरुजी के शरण में जाने के बाद कम हो गई है। लेकिन वो बेटे पर गुरुजी के मंदिर जाने का ज़्यादा दबाव नहीं डालते थे। शर्मा जी हर बार कहते थे, जब गुरुजी का बुलावा आएगा तो हमारा बेटा खुद हमसे साथ चलने को कहेगा। और गुरुजी खुद कहते थे कि घर का एक सदस्य भी मंदिर आता है तो पूरे परिवार को आशीर्वाद मिलता है। और गुरुजी उसको ना समझ समझ, ना समझ मानकर माफ़ कर देंगे। दो से तीन महीनों तक ऐसा ही चलता रहा। शर्मा जी के बेटे को छोड़कर पूरा परिवार गुरुजी के मंदिर सोमवार को जाता रहा। एक सोमवार जब शर्मा जी का परिवार बड़े मंदिर जाने के लिए कार में बैठा तो शर्मा जी की कार स्टार्ट ही नहीं हुई। उन्होंने कई बार गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की, लेकिन उनकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। बेटे ने देखा और पूछा, पापा, क्या हुआ? शर्मा जी ने कहा, कुछ नहीं बेटा, शायद गाड़ी खराब हो गई है, स्टार्ट नहीं हो रही है। बेटे ने शर्मा जी से कहा, कोई बात नहीं पापा, मैं आपको बड़े मंदिर छोड़ दूँगा, लेकिन प्लीज़ मुझे अंदर जाने को मत कहना, मैं आपका बाहर ही इंतज़ार करूँगा। ऐसा कहते हुए वो सब बड़े मंदिर निकल पड़े। उनका बेटा पहली बार बड़े मंदिर जा रहा था। शर्मा जी ने सोचा, चलो अच्छा है, आज मंदिर तक जा रहा है, कल अपने आप मंदिर के अंदर भी चला जाएगा। गाड़ी मंदिर रुकी और जैसे बेटे ने कहा था, वो बाहर इंतज़ार करने लगा। शर्मा जी, उनकी पत्नी और बेटी अंदर दर्शन के लिए चल पड़े। जब बेटे ने चारों तरफ़ देखा तो आश्चर्य में पड़ गया, मंदिर में इतनी भीड़ कैसे आ रही है? अमीर, गरीब, हर धर्म जाति के लोग मंदिर आ रहे हैं। चारों तरफ़ जय गुरुजी जय गुरुजी ही सुनाई दे रहा है। उसने सोचा, क्यों ना मैं अंदर जाकर देखूँ कि मंदिर में ऐसा क्या है, क्यों इतने लोग अंदर जाने के लिए बेताब हैं। शर्मा जी ज़्यादा दूर नहीं पहुँचे थे, तभी उनका बेटा भी उनके पीछे आ गया और उनके साथ चलने लगा। जब उसके परिवार वालों ने उसे देखा तो वह बहुत खुश हो गए और उन्होंने गुरुजी का शुक्राना किया। उन्हें पता था ये सब गुरुजी कर रहे हैं, ये सब उनका आशीर्वाद और चमत्कार है।
जब सब मंदिर के अंदर पहुंचे तो मंदिर का भव्य नजारा देखकर शर्मा जी के लड़के के रोंगटे खड़े हो गए और जैसे जैसे वो आगे बढ़ते गए उसे अंदर कुछ ना कुछ अच्छा सा अनुभव होने लगा, जैसा आप सबको वहां जाने से होता है संगत जी। उसे महसूस हुआ कि कोई दिव्य शक्ति यहां मौजूद है जो उसके मन को शांति और सुकून दे रही है। सबने दर्शन करे और गुरुजी का शुक्राना करते हुए अपनी गाड़ी की तरफ चल पड़े। शर्मा जी का बेटा जैसे ही गाड़ी स्टार्ट करने लगा, उसके फोन में एक टेक्स्ट मैसेज आया, you are hired for the posting of senior manager of our company. उसने अपनी आंखों में विश्वास नहीं हुआ। वो जिस जॉब के लिए पिछले चार साल से इंतजार कर रहा था वो आज उसे मिल गई। उसने ये खुशखबरी अपनी बहन माता पिता को बताई। तब शर्मा जी ने कहा, मैंने कहा था ना गुरुजी कोई आम इंसान नहीं है और जो उनके दर पर आया है उनको गुरुजी ने कभी खाली हाथ नहीं जाने दिया। आज शर्मा जी के बेटे के गाड़ी के पीछे भी लिखा है, जय गुरुजी, जय गुरुजी।